दोस्तों, वेब डिजाइनिंग के इस फ्री कोर्स में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम सीखेंगे आउटलाइन फॉर्म्स का यूज करना। देखो, css में अभी तक आप काफी सारे ट्यूटोरियल्स देख चुके हो। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि आउटलाइन रिलेटेड जो css फॉर्म्स होते हैं उनको कैसे यूज करना है और उनका क्या रोल प्ले होता है। नॉर्मली स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं कि हमने काफी सारे यहाँ पे फॉर्म्स लिखे हैं, जैसे outline style, outline colour, outline width, outline offset और सिंपल आउटलाइन फॉर्मेट को यूज करना। तो इन सभी टर्म्स को विद प्रैक्टिकल आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि वीडियो आपके लिए फुल ऑफ इंफॉर्मेशन होने वाला है। तो बिना किसी देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो नॉर्मली आ जाते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और यहाँ पे हमने कुछ सेट ऑफ फॉर्मेट रेडी किया हुआ है जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हैं, जैसे कि HTML, head, title और css use करने के लिए हमने यहाँ पे स्टाइल टैग भी दिया हुआ है। अब इससे पहले कि हम आउटलाइन टर्म को यूज करें, उससे पहले ये जरूरी है कि हम इस पे बॉर्डर अप्लाई कर दें। तो हम यहाँ पे आएंगे और आने के बाद सिंपल हमें क्या करना है, यहाँ पे एच वन लिखना है और इसको करली ब्रैकेट्स के अंदर ले लेना है, राइट। फिर यहाँ पे आते हैं, आने के बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ बॉर्डर five P X solid red. हमने लिखा, कंट्रोल एस किया और यहाँ पे आएंगे, रिलोड करेंगे। अब देखो दोनों पे ही बॉर्डर अप्लाई हो चुका है। तो आउटलाइन क्या होता है कि बॉर्डर के ऊपर अगर हम एक और बॉर्डर अप्लाई करना चाहते हैं तो वही होता है आउटलाइन। अब जैसे यहाँ पे हमारे पास दो एच वन है और मैं इस सेकेंड वाले एच वन को एडिट करना चाहता हूँ, तो इसे टारगेट करने के लिए मैं इसे एक आईडी दे देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे आईडी लिख दिया ए और इससे हम इसे लोकेट कर लेंगे। तो यहाँ पे आते हैं, जैसे कि मैंने पहले की वीडियो में बताया है कि जब आप आईडी के थ्रू किसी को टारगेट करते हो तो उसे हम किससे डिनोट करते हैं, हैश से। तो हैश ए। अब इससे क्या होगा कि ये सिर्फ और सिर्फ इस वाले एच वन को टारगेट करेगा। तो हम यहाँ पे इसे करली ब्रैकेट के अंदर लेते हैं और यहाँ पे अपना कोड लिखते हैं। तो कोड क्या है, हमने लिखा आउटलाइन और मैं यहाँ पे डाल देता हूँ five P x solid blue. हमने लिखा, कंट्रोल एस किया, यहाँ पे आए और इसे रिलोड किया और आप देखोगे कि five P x solid blue में यहाँ पे एक आउटलाइन आ गई है बॉर्डर के ऊपर। सो I hope कि आउटलाइन क्या है वो तो आपको क्लियर हो गया होगा। अब इससे रिलेटेड कई ऐसे और भी टैग्स हैं या फिर मैं बात करूँ सिंटैक्स है जिनकी हमें जरूरत पड़ती है। जैसे अभी यहाँ पे आप देखो तो ये जो आपका आउटलाइन है, जो ये ब्लू वन है और आपका बॉर्डर है रेड वन, इनके बीच में हमें गैप चाहिए। तो वो गैप हम कैसे लाएंगे, इसके लिए हमें क्या करना है, यहीं पे आना है और यहाँ पे हम एक कोड लिखेंगे आउटलाइन ऑफसेट। क्या है, आउटलाइन ऑफसेट, ये लिखा और मैंने यहाँ पे लिख दिया 15 पिक्सल्स। कंट्रोल एस करेंगे, यहाँ पे आएंगे, रिलोड करेंगे तो आप देखोगे इन दोनों के बीच में गैप आ गया। अभी गैप काफी ज्यादा आ गया है तो हम इसको क्या करते हैं, हम सिर्फ फाइव पी एक्स डाल के देखते हैं। कंट्रोल एस किया, यहाँ पे आए, रिलोड कर दिया तो ये इतना गैप आ रहा है। आप देख पा रहे हो यहाँ पे। अगर इससे भी कम चाहिए तो हम इससे भी कम कर देते हैं, हम कर देते हैं वन पी एक्स और हमने रिलोड किया। तो इस तरीके से अगर आपको अट्रैक्टिव लुक बनाने के लिए या फिर किसी और पर्पस के बिहाफ पे आउटलाइन और बॉर्डर के बीच में गैप चाहिए तो हम क्या कोड यूज करेंगे, outline offset. So I hope कि ये टर्म क्लियर हो गया होगा। अब इसी के साथ एक और टर्म को समझते हैं। देखो यहाँ पे जो हमने आउटलाइन यूज किया है इसमें हमने तीन चीजों को यूज किया है। पहला है इसका विड्थ, यह है इसका विड्थ, दूसरा है स्टाइल और तीसरा है कलर। अगर आप इन तीनों को अलग अलग यूज करना चाहते हो तो वो चीज भी आप कर सकते हो। कैसे, देखो सबसे पहले तो मैं इन दोनों को हटा देता हूँ, बिल्कुल ब्लैंक हो जाएगा ये। कंट्रोल एस किया, यहाँ पे रिलोड किया, आउटलाइन हट गई। अब देखो सबसे पहले यहाँ ऑप्शन मिलता है आपको आउटलाइन स्टाइल का। बॉर्डर वाले सेक्शन में मैंने आपको बताया था कि कई तरीके के स्टाइल होते हैं, जैसे डैश्ड हो गया, इंसेट, आउटसेट, ग्रूव, रेज, बहुत सारे होते हैं। तो जैसे मान लो अभी सॉलिड मैंने डाला हुआ था, आपने देखा था मैंने सॉलिड लिखा, कंट्रोल एस किया, यहाँ पे आके रिलोड कर दिया, तो ये आ गया सॉलिड। अब ये जो आप ये देख पा रहे हो सॉलिड, अभी बहुत ही पतला आ रहा है इसलिए आपको उतना एनालाइज नहीं कर पा रहे होंगे। मैं यहाँ पे इसकी विड्थ डाल देता हूँ, जो हमने विड्थ डालते पहले, तो आउटलाइन विड्थ क्या डालेंगे, आउटलाइन विड्थ। दोबारा से मैं डाल देता हूँ five P X, control S किया, यहाँ पे आए रिलोड कर दिया, ये आ गया। अब आउटलाइन का कलर आपको रखना है तो हमने यहाँ डाला आउटलाइन कलर और हम कलर दे देते हैं, क्या डाले, ब्लू डाल देते हैं, ठीक है। कंट्रोल एस किया, यहाँ पे आए रिलोड कर दिया। तो अभी ये जो तीनों सेट ऑफ कोड्स है ये हमने एक ही में लिया था, जो था आउटलाइन सेक्शन में, और उसके बाद पहले हमने ये साइज दिया, फिर हमने स्टाइल दिया और फिर हमने कलर दिया। और अगर आपको तीनों अलग अलग चाहिए, मान लो आपको तीनों की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक ही चीज की जरूरत है, तो आप इससे अपना काम चला सकते हो। और अगर आपको इंडिविजुअल करना है तो आप ऐसे कर सकते हो। इसके साथ ही अगर सॉलिड की जगह हमें कोई दूसरा स्टाइल चाहिए, जैसे मान लो डबल चाहिए, तो हम डबल ले सकते हैं यहाँ पे इस तरीके से। इसके अलावा और भी बहुत सारे स्टाइल होते हैं, जैसे डैश्ड हो गया, कंट्रोल एस किया, हम यहाँ पे आए रिलोड कर दिया, तो ये डैश्ड आ गया। इसी की तरह अगर हमें डॉटेड चाहिए तो हम यहाँ पे डाल देंगे डॉटेड, कंट्रोल एस किया, यहाँ पे आए रिलोड कर दिया। तो ये काफी सारे डिजाइन हैं जो कि मैंने बॉर्डर रिलेटेड टैग्स में कवर अप किया था, एंड I hope कि आपने वीडियो देखी होगी। सो I hope कि गाइस CSS outline से रिलेटेड जो टैग्स हैं वो आपको क्लियर हो गए हों और आप अच्छी तरीके से उन्हें विद प्रैक्टिकल समझ गए हों। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही एक कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.